हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सबका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम दिखाने वाले हैं कि आप धरण को किस प्रकार से ठीक कर सकते हो। बहुत ही अच्छा तरीका और इजी तरीका है जो आप लोगों के लिए लेके आए हैं। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको इस तरीके से लेट जाना है और फिर नाभि के सेंटर में है जो कुछ तेल की बूंदें है जो इस तरीके से आपको डालनी है। नॉर्मल सा है जो तेल है जो फैला लेना है और फिर इस तरीके से आपके घर में इजीली है जो मूसल है वो मिल जाएगा। यदि आपके पास में लकड़ी का है तो वो ले लीजिए और लोहे का है तो वो ले लीजिए। तो इसको है जो आराम से नाभि के बिल्कुल सेंटर में आपको रखना है। ये जब करना है जब आपको पता चल जाए कि आपकी नाभि किसकी हुई है और आपको ये नहीं पता चल रहा है कि आपकी नाभि लेफ़्ट साइड में किसकी है या राइट साइड में, तो उस समय है जो आप इसको है जो यूज कर सकते हो कहीं भी, चाहे आपकी नाभि किसकी हो। बस आपको इसको सेंटर में रखना है और हल्के हाथों से है जो इस मूसल को सीधा पकड़ना है, जिससे क्या होगा कि धीरे धीरे आपकी जो बिल्कुल नाभि के सेंटर में है जो दबाव पड़ेगा और चारों तरफ से क्या होगा कि कहीं भी यदि आपकी नाभि खिसक गई है तो उस हल्के से दबाव के कारण है जो धीरे धीरे करके नाभि है जो बिल्कुल सेंटर पॉइंट में आ जाएगी। आपकी जो धरण की समस्या है उसको है जो आपको है जो जल्द से जल्द फायदा मिल जाएगा। तो आपको टेढ़ा नहीं पकड़ना है, बिल्कुल नाभि के ऊपर है जो सीधा है जो इसको रखना है, जिससे है जो सही तरीके से है जो आप है जो इसको कर सकते हो। टेढ़ा रखने से क्या होगा कि यह सही तरीके से है जो फ़ायदा नहीं दे पाएगा। तो आपको है जो सीधा रखना है, जिससे है जो एकदम सीधा दबाव है जो आपकी नाभि पे इसका पड़े। बहुत ज़्यादा भारी वजन वाला नहीं लेना है, ये हल्का सा है जो ये मूसल आता है वो ही लेना है। तो इसको आपको पाँच सात मिनट तक है जो फ्रेंड्स इस तरीके से है जो रखना है और दोनों हाथों को है जो आप सीधा करके भी रख सकते हो, यदि कोई नहीं है तो आप खुद एक हाथ से भी कर सकते हो। तो फिर हटा देना आपको। तो फ्रेंड्स, ये जानकारी आप लोगों को कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पे नए हो फर्स्ट बार आए तो चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।